हेलो फ्रेंड्स, creative food में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ महाराष्ट्र के बहुत ही फेमस झुनका भाकरी और उसके साथ ठेसा की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि खाने में इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है कि आप उंगलियां चाटते रह जाओगे। मेरे घर में हर हफ्ते हर गुरुवार को ये रेसिपी बनती ही है, क्योंकि हमारे यहाँ पे जो भी लोग गजानन बाबा को मानते हैं वो लोग हर गुरुवार को ये रेसिपी ज़रूर से घर में बनाते हैं और भगवान जी को भोग लगाते हैं। कई जगह पे इसे ना पिठला भाकरी भी कहते हैं और कई जगह पे इसे बेसन भाकरी भी, लेकिन ये सभी नाम एक ही है। तो चलिए फटाफट से रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बनाएंगे पिठला यानी झुनका। इसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है थोड़ा सा धनिया पत्ता, इसके बाद पाँच से छः हरी मिर्च लिए, इसे हमने ऐसे दो भागों में कट किया है और बीच में से कट लगा दिया है। यहाँ पे मैंने इसके साथ ही दो मीडियम साइज ऑनियन को बारीक चॉप कर लिया है, उसके साथ करी पत्ता और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा जीरा, इसे कूट के मैंने ये साइड में रख दिया है। अब हम गैस पे एक कढ़ाई चढ़ा देंगे और इसमें तकरीबन दो टेबलस्पून के करीब कुकिंग ऑयल डाल देंगे। यहाँ पे आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हो, लेकिन याद रहे मस्टर्ड ऑयल का आप यूज़ यहाँ पे बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि झुनका जो है वो मस्टर्ड ऑयल में बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनता है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जितना राई। राई को पहले हमें यहाँ पे अच्छे से चटक देना है, उसके बाद ही हम इसमें जीरा, करी पत्ता और वन बाई फोर टीस्पून जितना हींग डाल देंगे। हींग से भी ना बेसन का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार हो जाता है। बस इन सबको अच्छे से मिला लेना है और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। तो याद रहे पहले हमें हरी मिर्च डालनी है, उसके बाद हमें इसमें प्याज डालना है। पहले प्याज अगर हमें इसमें डाल दिया ना तो जो हरी मिर्च है उसको अच्छे से कलर नहीं आएगा और वे अच्छे से ना पकेगा भी नहीं। हरी मिर्च को डालने के बाद ना हम आप इसमें चुटकी भर जितना नमक डाल दें, जिससे कि ना हरी मिर्च चटक के बाहर ना आ जाए। बस हरी मिर्च को ऐसे कलर आ जाए, उसके बाद हम इसमें कटा हुआ प्याज डाल देंगे। यहाँ पे हमें प्याज को थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्याज को थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, लहसुन और जीरा का जो पेस्ट बनाया हुआ था ना वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ बेसिक मसाले, यानी हल्दी पाउडर, धनिया जीरा पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं ना आपको नमक दिखाना भूल गई हूँ, लेकिन आप ना स्वाद के अनुसार नमक इसमें ऐड करते और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। यहाँ पे आप देख सकते हो सब मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अब इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, इसमें डेढ़ ग्लास जितना पानी डाल देंगे। तो पानी डालने के पहले ना हमें क्या करना है, गैस को हाई फ्लेम पे कर देना है, जिससे कि ना ये पानी जल्दी से इसमें ऐड हो जाएगा और इसका जो फ्लेवर है वो बहुत ही टेस्टी आ जाएगा। तो झुनका बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ना बारीक वाला बेसन यूज़ किया है। आप देख सकते हो एकदम बारीक बेसन है। तो यहाँ पे मैंने ना एक कप के करीब बेसन लिया है। इतना हमें बेसन नहीं लगेगा, जितना हमें इसमें डालना है या फिर जितना बेसन इसमें बैठ जाएगा ना उसी हिसाब से हमें इसमें डालना है। तो बेसन कैसे डालना है, एक हाथ से हमें इसमें बेसन डालना है और एक हाथ से विस्क की मदद से आप इसे इसे मिक्स करते जाइए, जिससे कि ना इसमें ना गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं बनेगी और बेसन बहुत ही अच्छे से बन करके तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से आप या, मैं यहाँ पे ना आपको कंसिस्टेंसी बस बताऊंगी, उस कंसिस्टेंसी में आ जाए तो हमें बेसन डालना इसमें स्टॉप कर देना है। ये देखिए हमने थोड़ा थोड़ा डालना है और मिक्स करते जाना है। एक बार में पूरा बिल्कुल भी नहीं डालना है, नहीं तो ना सब गुठलियाँ बन जाएगी और बेसन खाने में अच्छा नहीं लगेगा। ये देखिए थोड़ा डालना है और फिर से मिक्स करना है, थोड़ा डालना है और फिर से मिक्स करना है। ये तकरीबन मैंने 10 से 15 बार ऐसे किया है। कोई कोई क्या करता है पता है, एक बाउल में बेसन को घोल के उसके बाद इसमें धीरे धीरे करके ऐड कर देते हैं। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। जो ऑथेंटिक तरीका है ये यही है। इसी तरीके से आप अगर बेसन बनाओगे तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और घोला हुआ जो बेसन होता है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है खाने में। बस इस कंसिस्टेंसी में आने तक हमें ना ऐसे बेसन डालना है। उसके बाद हम इसे ढक के लो फ्लेम पे 5 से 10 मिनट तक पकाएंगे। 5 मिनट के बाद फिर से हम देख लेंगे तो कि ये इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है और पका है या नहीं। तो ये देखिए हमने यहाँ पे 1 कप बेसन लिया था, उसमें से हमें आधा ही बेसन लगा है और 1.5 ग्लास का जो हमने बनाया हुआ है ये पिठला, वो 4 लोगों के लिए एकदम सफिशिएंट है। तो 5 मिनट के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो जो भी छोटी-छोटी गुठलियाँ इसमें रह गई थी ना, वो भी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। यानी यहाँ पे हमारा बेसन एकदम परफेक्ट बन करके तैयार हो चुका है। अब हम इसमें फिर से ढक देंगे और फिर से 5 मिनट तक अच्छे से पकाएंगे। फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे ना एक टिप देना चाहूँगी, जब कभी आपने झुनका बनाया और ऐसा लगे कि ये बहुत ही गाढ़ा बन चुका है तो इस स्टेज पे आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सा गर्म पानी ऊपर से ऐड कर सकते हो और फिर से इसे अच्छे से पकने देना है। याद रखें इसमें ठंडा पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, जिससे कि ना झुनका खाने में अच्छा नहीं लगेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो इसी कंसिस्टेंसी में हमें झुनका आने तक अच्छे से पकने देना है। उसके बाद हम इसके ऊपर कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे और इसे बंद करके साइड में रख देंगे। यहाँ पे हमारा झुनका तैयार हो चुका है। तो चलिए अब, अब हम इसके साथ ना ठेसा बनाते हैं। ठेसा बनाने के लिए हमने क्या किया है, सबसे पहले यहाँ पे 1 टेबलस्पून जितना मूंगफली के दाने लिए हैं, उसके साथ ही 1 छोटी चम्मच जीरा लिया है, 6 से 7 लहसुन की कलियाँ ली है और साथ यहाँ पे हरी मिर्च ली है। तो याद रखिए यहाँ पे हमने तीखी वाली हरी मिर्च ली है। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद नहीं करते हो ना तो इसमें जो कम तीखी वाली हरी मिर्च आती है ना वो भी ऐड कर सकते हो, मतलब दोनों मिक्स करके ले सकते हो, या फिर कम तीखी वाली जो हरी मिर्च होती है उसका भी आप यहाँ पे ठेसा बना सकते हो। इन सबको अब हमें क्या करना है, एक पैन में थोड़ा सा ऑयल डालना है और थोड़ा सब चीज़ें इसमें डाल के अच्छे से फ्राई करना है। तो फ्राई करने से पहले हमें क्या करना है, थोड़ा सा इसमें थोड़ा थोड़ा कट लगा देना है, जिससे कि ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा और हमें खलबट्टा में कूटने के लिए आसानी भी हो जाएगी। ये देखिए, और यहाँ पे हमने गैस को एकदम लो फ्लेम पे करना है, जिससे कि मूंगफली के दाने भी ना जले और जो हरी मिर्च है वो भी ना जले। हरी मिर्च को थोड़ा सा कलर आ जाए उसके बाद हम इसमें जीरा डाल देंगे। अगर पहले ही हमने जीरा इसमें डाल दिया ना तो जीरा जल्दी से ना जल जाएगा और ये खाने में अच्छा नहीं लगेगा। बस इन सबको 1 से 2 मिनट तक फिर से मिक्स करना है। जब हमें ऐसा लगे कि सब चीज़ें अच्छे से फ्राई हो चुकी है तब हमें गैस को बंद कर देना है और 5 मिनट के लिए थोड़ा सा ठंडा होने देना है। उसके बाद हम इन सब चीज़ों को खलबट्टा में डाल देंगे और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता भी इसमें ऐड कर देंगे।
आप याद रखें इसमें धनिया पत्ता की क्वांटिटी ना थोड़ी सी ज़्यादा रखें, जिससे कि ना ठेसा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। इन सब चीज़ों को अच्छे से कूट ले। ऐसे कूटा हुआ ठेसा ना खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको ऐसे नहीं ठेसा खाना है तो आप ना मिक्सर में भी इसे बारीक कर सकते हो, लेकिन मिक्सर में ना बहुत ही ज़्यादा बारीक हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा ठेसा बन करके एकदम तैयार हो चुका है। अगर इसकी कंसिस्टेंसी कहो तो मैंने यहाँ पे ना इसे थोड़ा सा दरदरा रखा है। ऐसे बनाया हुआ ठेसा ही खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हम ठेसा को साइड में रख देंगे और गर्मा गर्म भाखरी बनाएंगे। तो जनरली ना क्या होता है, झुनका के साथ ना ज्वार की भाखरी खाई जाती है। तो यहाँ पे हमने ज्वार का आटा लिया है, इसे हम स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक डाल देंगे और आटे को थोड़ा सा गूंद लेंगे। पानी को यहाँ पे हमने गुनगुना ही रखा है। गुनगुना पानी से ना ज्वार की रोटी बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होता हो जाती है, मतलब एकदम फूली फूली बन करके तैयार हो जाती है। आटा गूंदने के बाद ना हम आटे को अच्छे से मसलते जाएंगे। जितना हम अच्छे से मसलेंगे उतनी ही भाखरी अच्छे से बन करके तैयार हो जाएंगी। तकरीबन मैंने ये प्रोसेस तीन से चार मिनट तक की है और आटा आप देख सकते हो उसके बाद बहुत ही सॉफ्ट बन करके तैयार हो चुका है। जितनी बड़ी भाखरी बनाना है उस हिसाब से हम आटा ले लेंगे और बाकी का साइड में रख देंगे। तो याद रहे फ्रेंड्स, हमें ना ज़्यादा आटा गूंद के नहीं रखना है, नहीं तो ना बाद में भाखरी अच्छी नहीं बनेगी। बस उस आटे का हम अच्छे से गोला बना लेंगे और प्लेट के ऊपर सूखा आटा डाल देंगे, जिससे कि ना रोटी नीचे से नहीं चिपकेगी और अच्छे से हमारी भाखरी गोल गोल बन करके तैयार हो जाएगी। ऊपर से भी हम हमारे हाथों को भी थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे, जिससे कि ना आटा हमारे हाथों को चिपके ना और अच्छे से हम भाखरी को थाप लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें थाप लेना है। भाखरी को उठा देने के लिए हम यहाँ पे ऐसे चम्मच का यूज़ करेंगे, जिससे कि ना भाखरी टूटेगी नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हो तवा भी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसका टेम्परेचर थोड़ा सा कम करने के लिए थोड़ा सा इसके ऊपर पानी डाल देंगे। पानी पूरा सूख जाए तो हम क्या करेंगे, भाखरी इसके ऊपर डाल देंगे और जो ऊपर की साइड है इसके ऊपर भी हम पानी लगा लेंगे और पूरा अच्छे से ऐसे फैला लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, और जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकाल लेंगे हाथों से। ये देखिए इस तरीके से। और गैस को हमें यहाँ पे लो फ्लेम कर देना है। पहली साइड चेंज करने के बाद हम गैस को हाई फ्लेम पे कर देंगे। और मैं यहाँ पे आपको भाखरी बनाने के लिए एक और टिप देना चाहूँगी। जो ऊपर की साइड होती है ना, वो हमें पूरा सूखने नहीं देनी है। जो थोड़ी थोड़ी सूख जाए तो हमें जल्दी से ना भाखरी को पलटा लेना है। अगर हमने ना पूरी साइड ऊपर की सूखने दी, उसके बाद भाखरी को चेंज किया ना, तो भाखरी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी और ना वो ऐसे कड़क कड़क बन जाएगी। इसीलिए ये टिप आप ज़रूर से याद रखें। आप यहाँ पे देख सकते हो भाखरी का ऊपर का लेयर थोड़ा सा ना सूख गया, इसके बाद हमने साइड चेंज कर दी और यहाँ पे हमने गैस को हाई फ्लेम पे कर दिया। भाखरी की एक साइड अच्छे से सिक जाए उसके बाद हम साइड को चेंज कर देंगे और यहाँ पे गैस को ना हाई फ्लेम पे ही रख देंगे। यहाँ पे हमें ना साइड चेंज करने के बाद भाखरी को बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना है। ये ऐसे ही ना आप देख सकते हो जल्दी से ना फूल फूल जाएगी पूरी। ये देखिए इस तरीके से। फिर हमें क्या करना है, कोनों कोने से ऐसे ना इसको दबा दे जाना है, जिससे कि ये ना सब जगह पे अच्छे से फूल जाएगी। तो यहाँ पे हमारी भाखरी भी बन चुकी है। तो चलिए अब हम इसे फटाफट से सर्व करते हैं।
आज हम ना इसे एकदम ऑथेंटिक स्टाइल में सर्व करेंगे। तो हम क्या करेंगे, एक भाकरी के ऊपर झुनका डाल देंगे और साइड में ठेसा रख देंगे और उसके साथ ही बारीक कटा हुआ प्याज रख देंगे। और जो झुनका है ना उसके ऊपर कच्चा ऑयल होता है ना, मतलब कुकिंग ऑयल, ये इसके ऊपर डाल देंगे, जिससे कि इसका टेस्ट और भी अच्छा आ जाता है। तो बस हमारे यहाँ पे झुनका भाकर और ठेसा बन करके एकदम तैयार हो चुका है। तो आप ये रेसिपी एक बार से ज़रूर से ट्राई कीजिए और कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे शेयर ज़रूर करें। और ऐसे ही authentic recipes के लिए creative food को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.